तमाम अध्येनों में आप सुन चुके होंगे कि शरीर को स्वस्त रखने के लिए फैट वाली चीजों का सेवन करना चाहिए लेकिन जिन लोगों का वजन जादा होता है उन्हें खास तोर पर फैट दियुक्त आहर खाने से परहीच करने की सरहाती जाती है पर क्या वास्तव में वसा यानि की फैट शरीर के लिए नुकसान दायक होता है आपको बता दें कि वसा दो प्रकार के होते हैं जी हाँ जिसमें से एक वसा शरीर के लिए अच्छा होता है और एक नुकसान दायक संत्रप्त वसा और फ्रांस वसा आपको बता दे कि संत्रप्त वसा जो होता है वो शरीर के लिए नुकसान दायक होता है वहीं फ्रांस वसा जो की आपके श्वरीर के लिए अच्छा होता है चीया सीट जब वसा यानी फैट वाली चीजों के खाने की बात करते हैं तो चीया सीट एक बहतर आप्शन है इसमें ओमेगा-3 फैटी एसिट बने होते हैं जो आपकी हेल्थ के लिए सर्वत्तम होते हैं डाक चॉकलेट में भी स्वस्त वसा का अच्छा स्त्रोथ होता है जो आपकी हेल्थ के लिए काफी अच्छा माना जाता है अंडे का सेवन करना अस्वस्त कई लोग मानते हैं लेकिन इसका कारन होता है इसकी ज़र्दी में केलेस्टरोल और वसा की मातरा अधिक होना आपको बतादें कि एक अंडे में 212 मिली ग्राम तक केलेस्टरॉल की मातरा होती है लेकिन अंडे में मौझूद केलेस्टरॉल रक्त में केलेस्टरॉल को प्रभावित नहीं करता और अंडे का सेवन प्रोटीन के मामले में बहतर माना जाता है